Good morning to all of you. You are welcomes to online study system of C R International School. आज ट्वेल्थ आर्ट्स एवन में हिस्ट्री के हिंदी मीडियम में पंद्रह मई का असाइनमेंट जाना है, जिसकी, जिसका टॉपिक रहेगा किताब उल हिंद। असाइनमेंट का जो टॉपिक है किताब उल हिंद। जैसा कि हम जानते हैं किताब उल हिंद एक अरबी भाषा में लिखी हुई एक पुस्तक है जिसको अल बिरूनी नामक विद्वान ने लिखा था। इसकी बहुत ही सरल और स्पष्ट भाषा है। इसने बहुत से विषयों को इसमें शामिल किया है, जिससे कि इसमें धर्म, त्योहार, खगोल विज्ञान, कीमिया, दर्शन, रीति रिवाजों और प्रथाओं, सामाजिक जीवन, भार मापतोल प्रणालियों, कानून, मापतंत्र विज्ञान, मापन विधियों, मूर्तिकला आदि पर विशेष चर्चाएं की हैं। इन सब की जानकारी बहुत अच्छे तरीके से दी है। उसने अपने इस पूरे विवरण को अस्सी अध्यायों में बांटा है। अल बिरूनी ने अपने हर अध्याय की शुरुआत में एक अलग शैली का इस्तेमाल किया है। इसमें सबसे पहले एक प्रश्न दिया जाता है और संस्कृतवादी परंपराओं का वर्णन करते हुए और विभिन्न संस्कृतियों के साथ में इसकी तुलना भी की है। आ, कुछ विद्वानों की राय यह है कि उसने ज्यामितीय संरचना को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमुखता इसलिए दी है क्योंकि उसका खुद की जो रुचि थी वह ज्योमेट्री की तरफ थी, वह गणित की तरफ उसका झुकाव ज़्यादा था। उसमें आगे उसने बता रखा है कि अल बिरूनी किताब उल हिंद के अंदर उस समय की सामाजिक समस्याओं, सामाजिक परंपराओं और राजशाही जो प्रणालियां मौजूद होती थी उनके बारे में विशेष तौर पे जिक्र किया गया है। इसमें आगे बता रखा है कि किताब उल हिंद एक ऐसी रचना है जिसमें विभिन्न भाषाओं के अंदर इस भाषा का अनुवाद दूसरी भाषाओं में, पाली में, संस्कृत में किया गया था। और अल बिरूनी का मुख्य मकसद यह था कि सीमांत क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को वह इसका ज्ञान प्रदान कर सके और उनकी संस्कृति से जो कुछ वह सीख सके उसको दूसरी भाषाओं के अंदर उसे कन्वर्ट कर सके। इसलिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है। धन्यवाद।